जय हिंद दोस्तों, आपका अपने चैनल, आपके प्यारे चैनल SKM study पर एक बार फिर स्वागत है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो और बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो के साथ आपके सामने एक बार फिर से आ गए हैं मेरे प्यारे बच्चों। तो सभी लोग एक बार क्या कर दीजिए, वीडियो को ज़बरदस्त तरीके से शेयर कर दीजिए, लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, साथ ही साथ आप सभी लोग बेल आइकन को दबा लीजिए, ठीक है ना। कक्षा बारह रसायन विज्ञान की बात करेंगे, दस अति महत्वपूर्ण लघु उत्तरीय प्रश्न की बात करेंगे। क्या बात करेंगे? कक्षा बारह रसायन विज्ञान की बात करेंगे और दस अति महत्वपूर्ण लघु उत्तरीय प्रश्न की बात करेंगे जो कि हर साल आपसे पूछे जाते हैं, लगभग हर एक साल आपसे पूछे जाते हैं और आपको इसको ज़रूर से ज़रूर करना चाहिए, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की बात करें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए आपके लिए क्या है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही बेहतरीन है। परासरण दाब को परिभाषित कीजिए। क्या कर रहे हैं? परासरण दाब को परिभाषित कीजिए। परासरण दाब और विलेय के मोलर द्रव्यमान में संबंध स्थापित कीजिए। क्या करना है? परासरण दाब को परिभाषित कीजिए, परासरण दाब और विलेय के मोलर द्रव्यमान में संबंध स्थापित कीजिए। अथवा में एक चीज और पूछता है आपसे, अथवा में क्या पूछता है ध्यान दीजिएगा कि परासरण दाब, परासरण एवं परासरण दाब में ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, परासरण एवं परासरण दाब को परिभाषित कीजिए। तो आपसे इस तरीके से पूछता है तो आपको बताना क्या है, ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। सभी लोग बार क्या करेंगे, इसी बात पर वीडियो को शेयर कर देंगे, सभी लोग शेयर कर देंगे, सभी लोग जितने भी लोग यहाँ जुड़ रहे हैं ना, सभी लोग वीडियो के बार शेयर कर दीजिए जबरदस्त तरीके से, क्योंकि सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। और आपको यहाँ पर दस क्वेश्चन बताएंगे और दसों क्वेश्चन को ऐसे बताएंगे आपके दिमाग में बैठ जाएगा। सबसे पहले आप लोग कमेंट करिए कि हाँ क्वेश्चन समझ में आया, ठीक है ना। तो क्या करा है, परासरण एवं परासरण दाब को परिभाषित करना है आपको, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अर्धपारगम्य झिल्ली से होकर, क्या कह रहा है, अर्धपारगम्य झिल्ली से होकर निम्न सांद्रता के विलयन के विलायक अणुओं का, क्या कह रहा है, अर्धपारगम्य झिल्ली से होकर निम्न सांद्रता के विलयन के विलायक अणुओं का उच्च सांद्रता वाले विलयन की ओर प्रवाह परासरण दाब कहलाता है या परासरण कहलाता है। मतलब क्या कर रहा है, मान लीजिए कोई हमारी क्या है, अर्धपारगम्य झिल्ली है, तो उससे होकर क्या कर रहा है, निम्न सांद्रता से विलयन जो है विलायक अणुओं का उच्च सांद्रता वाले, मतलब अगर कम सांद्रता है तो वो क्या करता है, उच्च सांद्रता वाले विलयन की ओर प्रवाह करता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, परासरण कहते हैं, ठीक। तो जब हम क्या होगा कि निम्न सांद्रता से अधिक सांद्रता वाले विलयन की ओर जब जाएगा अणु, तब वहां पर क्या होगा, परासरण दाब कहलाएगा। तो किसी विलयन का परासरण दाब उस बाह्य दाब के बराबर माना जाता है, जिसे विलयन पर आरोपित करने पर परासरण की प्रक्रिया, ध्यान दीजिएगा, प्रक्रिया रुक जाए, अर्थात एक अर्धपारगम्य झिल्ली से होकर विलायक में प्रवाह रुक जाए। क्या हो जाए? एक अर्धपारगम्य झिल्ली से होकर विलायक में प्रवाह क्या हो जाए? रुक जाए, ठीक है ना। परासरण दाब और विलेय के मोलर द्रव्यमान में संबंध क्या होगा, ये आपको बताना है। तो चलिए इसको अच्छी तरीके से आपको समझाते हैं। Y is directly proportional to C, जिसमें आपको क्या होगा, ये क्या होगा, स्थिर ताप पर क्या होगा, जो उसका कंसंट्रेशन है, जो उसकी सांद्रता होगी क्या होगी, स्थिर होगी। अगर स्थिर सांद्रण की बात करें तो उसका टेम्परेचर जो होगा वो स्थिर माना जाएगा यहाँ पर, ठीक है ना। तो उपरोक्त दोनों समीकरणों को जोड़ने पर, उपरोक्त दोनों समीकरण पर हम जोड़ेंगे तो pi is directly proportional to C T या pi is equal to C R T, क्या हो जाएगा, पाई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, सी आर टी, क्या हो जाएगा, सी आर टी, ठीक है ना। आर एक क्या है, नियतांक है, जिसे विलयन स्थिरांक कहा जाता है। आर क्या है, एक स्थिरांक है जिसे विलयन स्थिरांक कहा जाता है। सी बराबर एन अपान वी, सी बराबर क्या हो जाएगा, एन अपान वी हो जाएगा, और W B upon M B into V, ठीक है ना, ये आपके लिए हो जाएगा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। चलिए, तो ये आपको करना है, जो आपका फार्मूला है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको पूरा लिख लेना अच्छी तरीके से, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए आपके लिए क्या है। अगला क्वेश्चन देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है ना, ये भी क्वेश्चन आपको करना है। तो एक प्रथम कोट की अभिक्रिया का क्या कह रहा है, एक प्रथम कोट की अभिक्रिया का आधा भाग, मान लीजिए कोई हमारी प्रथम कोट की अभिक्रिया है जिसका आधा भाग 50%, कितना, आधा भाग 50% 10 मिनट में पूर्ण होता है। कितने मिनट में, 10 मिनट में पूर्ण होता है। तो इस अभिक्रिया का 8% भाग कितने समय में पूर्ण होगा, इस अभिक्रिया का जो 80% भाग है वो कितने समय में पूर्ण होगा। यदि कह रहा है कि अगर आधा भाग कितने मिनट में, यानी कि आधा भाग यानी 50% कितने मिनट में, 10 मिनट में हो रहा है, तो उसका 80% भाग कितने समय में पूर्ण होगा, ठीक है ना। तो प्रथम कोट की अभिक्रिया के लिए अगर हम बात करें तो प्रथम कोट की अभिक्रिया के लिए के बराबर क्या होगा, point six nine, six nine three two upon T half, यानी के बराबर point six nine three two upon ten बराबर six point nine three two into ten की पावर माइनस टू मिनट की पावर माइनस वन, ठीक है ना। माना पदार्थ की जो प्रारंभिक मात्रा ए है, तो टी समय पश्चात क्या कह रहा है, टी समय पश्चात बची हुई मात्रा, ठीक है ना, टी में समय पश्चात जो बची हुई मात्रा है वह क्या है, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, टी समय पश्चात बची हुई जो मात्रा है ए माइनस एक्स बराबर A minus point A point eight into A, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या कुल मिलाकर आ जाएगा पॉइंट टू ए, ठीक है ना। तो बची हुई मात्रा कितना आ गई हमारी, पॉइंट टू ए आ गई, ठीक है ना। तो ये आपके लिए आ जाएगा, तो ध्यान दीजिएगा, तो ये चीज़ आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, समझ में आया इतना। अब देखिए के बराबर क्या होगा, two point three zero three upon T, Log A upon point two A बराबर क्या हो जाएगा, point six nine three two upon ten बराबर two point three zero three upon log क्या हो जाएगा टी इंटू, यहाँ पे देखिए ये जो है ना इंटू में होगा, गुणा में होगा इसके आगे, ठीक है ना। तो two point three zero three upon T into log one upon point two, यानी कि टी बराबर क्या हो जाएगा twenty three point two three minute, ठीक है ना, ये आपके लिए हो जाएगा। चलिए आगे आपको बताते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट ये भी है और सारे क्वेश्चंस को आप अच्छी तरीके से समझेंगे तभी आपको समझ में आएगा, अन्यथा समझ में नहीं आएगा। तो सभी लोग क्या करेंगे, जो भी मेरे प्यारे बच्चे हैं एक बार वीडियो को क्या कर देंगे, लाइक कर देंगे, वीडियो को सब्सक्राइब कर देंगे, कमेंट और शेयर ज़रूर ही कर देंगे, ठीक है ना। तो चलिए, आभासी एकाणुक अभिक्रिया को उदाहरण द्वारा समझाइए। किसको? आभासी एकाणुक अभिक्रिया को उदाहरण द्वारा समझाइए। किसको? आभासी एकाणुक अभिक्रिया को उदाहरण द्वारा आपको समझाना है, ठीक है ना। तो वह अभिक्रिया जिसकी कोटि एक हो, ऐसी अभिक्रिया जिसकी कोटि क्या हो, एक हो। कोटि का मतलब क्या होगा, जिसको एक बार ही अभिक्रिया किया जा सके, ठीक है ना। तो ध्यान दीजिएगा, वह अभिक्रिया जिसकी कोटि क्या हो, एक हो, ठीक, परंतु आणविकता एक न हो, जो आणविकता है वह एक न हो, आभासी एकाणुक अभिक्रिया कहलाती है, आभासी एकाणुक क्रिया कहलाती है, ठीक है ना। उदाहरण तौर पर अगर देखेंगे तो C twelve H twenty two O eleven plus H two O H plus जब क्रिया करेगा तो बनाएगा क्या, C six H twelve O six plus C six H twelve O six, ठीक है ना, आपको ये बना देगा, ठीक है ना। अगला देखेंगे C S three C double O C S three plus H two O, ये एच प्लस की उपस्थिति जब क्रिया करेगा तो बनाएगा क्या, C S three C double O H plus C S three O H, ठीक है ना। तो ये आपका बना देगा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही महत्वपूर्ण भी है, ठीक है ना। तो चलिए इसमें देखते हैं, इन दोनों अभिक्रियाओं की कोटि एक है। इन दोनों अभिक्रियाओं की जो कोटि है इसमें कितना दे रखा है, एक है, क्योंकि एच टू ओ के सांद्रण में, जो एच टू ओ का सांद्रण है इसके सांद्रण में कोई परिवर्तन नहीं होता। इसके सांद्रण में क्या होता है, कोई परिवर्तन नहीं होता, जबकि इनकी आणविकता दो है। इनकी आणविकता क्या है, दो है, अतः ये आभासी एकाणुक अभिक्रिया है। क्या है यह, आभासी एकाणुक अभिक्रिया है, ठीक है ना। चलिए आगे आपको बताते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद ही महत्वपूर्ण है। साक्ष्य द्वारा सिद्ध कीजिए कि, किसके द्वारा, साक्ष्य द्वारा सिद्ध कीजिए कि C O N S three का whole five C L S O four एवं C O N S three का whole five S O four C L आयनीकरण समावयवी है। क्या है, आयनीकरण समावयवी है। ये आपको सिद्ध करना है कि जो हमारा C O N S three की whole five C L S O four है तो एवं C O N S three whole five S O four C L है, इसका आयनीकरण जो समावयवी है वह क्या है, ध्यान दीजिएगा क्या है इसका, एक समावयवी है, ठीक है ना। चलिए इसको समझते हैं जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ध्यान दीजिएगा इसमें कि आयनन समावयव क्या हो जाएगा, आयनन समावयव जल में घुलकर, जल में घुलकर क्या बनाएगा, भिन्न आयन देते हैं। क्या देते हैं, भिन्न आयन देते हैं। इसलिए विभिन्न अभिकर्मकों के साथ, किसके साथ, विभिन्न अभिकर्मकों के साथ भिन्न भिन्न अभिक्रियाएं देते हैं। क्या देते हैं ये, भिन्न भिन्न अभिक्रियाएं देते हैं। और सी ओ एन एच थ्री का whole five C L S O four plus B A two plus क्रिया कर क्या बनाएगा, B A S O four into S, C O N H three का whole five S O four C L plus B A plus two, इसमें कोई अभिक्रिया आपको नहीं मिलेगी। और सी ओ एन एच थ्री का whole five C L S O four plus A G plus, इसमें कोई अभिक्रिया आपको नहीं मिलेगी। सी ओ एन एच थ्री का whole five S O four C L plus A G plus बनाएगा क्या, ए जी सी एल आपका सॉलिड बनाएगा, ठीक है ना। तो ये आपके लिए चूंकि दिए गए संकुल विभिन्न अभिकर्मकों के साथ भिन्न अभिक्रियाएं देते हैं, अतः ये आयनन समावयवी हैं। क्या है यह, आयनन समावयवी हैं, ठीक है ना। चलिए आगे आपको बताते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही महत्वपूर्ण है मेरे प्यारे बच्चों, और ऐसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में एग्जैक्टली आते ही आते हैं और बहुत ज़्यादा मात्रा में पूछे जाते हैं, ठीक है ना। निम्नलिखित उप संयोजन यौगिकों के आईयूपीएसी नाम लिखिए। किसका, निम्नलिखित उप संयोजन यौगिकों के आईयूपीएसी नाम लिखिए, ठीक है ना। C R C L two E N की होल ट्वाइस सी एल, इसका नाम क्या होगा, तो C R C L two E N का होल ट्वाइस सी एल, तो इसका नाम क्या है, डाइक्लोरोडोबिस, क्या हो जाएगा, डाइक्लोरोडोबिस ethane one two di amine chromium third chloride. क्या है, डाइक्लोरोडोबिस ethane one two di amine chromium third chloride, ठीक है ना। ये आपके लिए हो जाएगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। चलिए अगला देखते हैं, C S F E C L four, इसका अगर आप आईयूपीएसी नाम निकालेंगे तो क्या होगा, इसका आईयूपीएसी नाम क्या होगा, सीजियम टेट्राक्लोराइड फेरेट थर्ड। क्या हो जाएगा, सीजियम टेट्राक्लोराइड फेरेट थर्ड, ठीक है ना। चलिए अगला देखते हैं, K three C O C two O four का होल थ्राइस, इसका क्या हो जाएगा, पोटेशियम ट्राई ऑक्सिलेटो कोबाल्टेट थर्ड। क्या हो जाएगा, पोटेशियम ट्राई ऑक्सिलेटो कोबाल्टेट थर्ड, ठीक है ना, ये आपके लिए हो जाएगा। चलिए C O C L three N S three का होल थ्राइस, ये आपके लिए हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, tri amine trichloro cobalt third. क्या हो जाएगा, tri amine trichloro cobalt third आपका हो जाएगा। चलिए आगे आपको बताते हैं जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद ही महत्वपूर्ण है। चलिए अगला देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करेंगे।
एल्कोहल तथा के आई की अभिक्रिया में सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग क्यों नहीं करते हैं? इसमें एल्कोहल तथा के आई की अभिक्रिया में सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग क्यों नहीं करते हैं? हम सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग क्यों नहीं करेंगे, ये आपको बताना है। तो two K I plus H two S O four क्रिया करे क्या बनाएगा? Two K H S O four plus two H I क्या बनाएगा? Two K I plus H two S O four जब क्रिया करेगा तो क्या बनाएगा? Two K H S O four plus two H I, ठीक है ना, आपके लिए बना देगा। चलिए two H I plus H two S O four जब क्रिया करेगा तो क्या बनाएगा? Two H two O plus I two plus S O two आपका बना देगा, ठीक है ना। तो इसमें क्या मेजर डिफरेंस है इसके बारे में थोड़ा हम चर्चा करते हैं और आपको अच्छी तरीके से बताने का प्रयास करते हैं। ध्यान दीजिएगा, इन अभिक्रियाओं में एच टू एस ओ फोर एक ऑक्सीकारक है। इन अभिक्रियाओं में बात करें तो जो H two S O four है ना, क्या है? एक ऑक्सीकारक है, ठीक। तो यह अभिक्रिया के दौरान निर्मित एच आई को, यह क्या करता है? यह अभिक्रिया के दौरान निर्मित एच आई को आई टू में ऑक्सीकृत कर देता है। किसमें? एच आई को किसमें? आई टू में ऑक्सीकृत कर देता है। एवं एच आई तथा एल्कोहल की क्रिया से, किससे? एवं एच आई तथा एल्कोहल की अभिक्रिया से एल्किल हैलाइड, क्या? एल्किल हैलाइड के निर्माण को रोकता है। किसको? एल्किल हैलाइड के निर्माण को रोकता है। इस समस्या के निदान के लिए क्या करता है? इस समस्या के निदान के लिए एच टू एस ओ फोर के स्थान पर फास्फोरिक अम्ल एच थ्री पी ओ फोर का प्रयोग किया जाता है, जो कि अभिक्रिया के लिए एच आई उपलब्ध कराता है। किसके लिए? अभिक्रिया के लिए क्या कराता है? एच आई उपलब्ध कराता है तथा एच टू एस ओ फोर के समान आई टू नहीं देता है, ठीक। तो इसको आपको समझना होगा, जो कि बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपके लिए। चलिए आगे आपको बताते हैं जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद ही महत्वपूर्ण है। तो सभी लोग एक बार क्या कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और कमेंट कर दीजिए कि हाँ सर हमें क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं और हम इसको सॉल्व कर पा रहे हैं। सभी लोग बार यस कर दीजिए, अच्छी तरीके से समझिए कि कैसे सॉल्व होगा, ठीक है ना। चलिए आगे आपको बताते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करेंगे, जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। निम्न अभिक्रिया को पूर्ण कीजिए। जो अभिक्रिया आपको दे रखी है उसको आपको पूर्ण करना है। क्या करना है? निम्न अभिक्रिया को क्या करिए, पूर्ण कीजिए। तो A B C, A comma B comma C तथा सूत्र एवं नाम लिखिए। इसका सूत्र एवं नाम आपको लिखना है। तो C S three N H two A, C S three O H P C L five, B यहाँ पर आएगा और के सी एन यहाँ पर सी है, S N oblique S C L C two H five N H two. अब देखिए यहाँ पर क्या होगा कि C S three N H two जब ये क्रिया करेगा एच एन ओ टू से, तो यहाँ पर पहला आपको मिला क्या, एच एन ओ टू क्रिया कर क्या बनाएगा? C H three O H. उसके बाद यहाँ पर P C L five C H C L, ये आपका क्या हो गया? बी नंबर मिल गया, ठीक। उसके बाद के सी एन और यहाँ पर क्रिया करके C H three C N बनाएगा, जिसमें आपको सी नंबर मिल गया। अब ये C N C H three C N पुनः किससे अभिक्रिया, किसकी उपस्थिति में क्रिया करेगा? S N oblique S C L की उपस्थिति में जब क्रिया करेगा तो बनाएगा क्या? C two H five N H two. क्या बनाएगा? C two H five N H two आपका बना देगा, ठीक है ना। ए क्या है? ए बराबर नाइट्रस अम्ल, बी क्या है? मेथिल क्लोराइड है, सी क्या है? मेथिल साइनाइड है। क्या है? मेथिल साइनाइड है, ठीक है ना। चलिए, संक्रमण तत्वों में जटिल यौगिक बनाने की प्रवृत्ति क्या कर रहा है, ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण है। संक्रमण तत्वों में जटिल यौगिक बनाने की प्रवृत्ति निम्नलिखित कारणों से अधिक होती है। कौन कौन से कारण है? तो अगला क्वेश्चन देखिए, अगर यहाँ पर देखा जाए तो ध्यान दीजिएगा, संक्रमण तत्वों में जटिल यौगिक बनाने की प्रवृत्ति अधिक क्यों होती है? जो हमारे संक्रमण तत्व होते हैं और ब्लॉक डी के जो तत्व होते हैं ना, आवर्त सारणी जब आप देखेंगे, आधुनिक आवर्त सारणी जो आपकी बनी हुई है, तो उसमें जो संक्रमण तत्व होंगे उस जटिल यौगिक बनाने की प्रवृत्ति उसमें अधिक होती है। क्या होती है उसमें? जटिल यौगिक जो बनते हैं वो अधिक बनती है। ऐसा क्यों होता है? तो वो ऐसा क्यों होता है कि वो जटिल यौगिक ही बनाते हैं, ठीक है ना। तो संक्रमण तत्वों में जटिल यौगिक बनाने की प्रवृत्ति निम्नलिखित कारणों से अधिक होती है। कौन-कौन से कारण हो सकते हैं, चलिए उसके बारे में थोड़ा चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। चलिए आगे आपको बताते हैं। देखिए, पहला कारण तो आपका ये है कि धातु आयनों का जो आकार है वो क्या होता है, छोटा होता है। धातु आयनों का छोटा आकार होना, किसका? धातु आयनों का छोटा आकार होना, पहला कारण तो यही हो सकता है। उसके बाद धातु आयनों का उच्च नाभिकीय आवेश, जो धातु आयन होते हैं ना उनका क्या होता है, उच्च नाभिकीय आवेश होता है। दूसरा कारण ये होता है क्योंकि ये जटिल यौगिक बनाते हैं। तीसरा कारण, सबसे बड़ा कारण क्या है, लिगैंड द्वारा प्रदान किए गए इलेक्ट्रॉनों के एकाकी युग्म को ग्रहण करने के लिए उपयुक्त ऊर्जा के रिक्त डी कक्षकों की प्राप्यता। मतलब उसमें जो अगर उसको उच्च ऊर्जा में जाना है तो उपयुक्त ऊर्जा के लिए क्या होते हैं, उसमें डी कक्षक जो होते हैं बहुत ज़्यादा मात्रा में होते हैं या पर्याप्त मात्रा में होते हैं, ठीक है ना। चलिए अगला देखते हैं। जो अगला क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट ये भी है और बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण है। उभयदंती नाभिक रागी क्या है? जो उभयदंती नाभिक रागी होता है वह क्या होता है, एक उदाहरण द्वारा समझाइए। इसको उदाहरण द्वारा आपको समझाना है, ठीक है ना। तो ध्यान दीजिएगा, वे नाभिक रागी क्या कर रहा है, वे नाभिक रागी जो विभिन्न नाभिक रागी स्थलों में अभिक्रिया कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? वे नाभिक रागी जो दो, जो दो विभिन्न नाभिक रागी स्थलों में अभिक्रिया कर सकते हैं उभयदंती नाभिक रागी कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? उभयदंती नाभिक रागी कहलाते हैं। जैसे उदाहरण तौर पर देखेंगे साइनाइड आयन निम्नलिखित हैं, निम्नलिखित दो संख्याओं का एक अनुनाद संकर है, जैसे सी ट्रिपल बांड एन, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये देखिए आपके एक जोड़े एक युग्म है, इलेक्ट्रॉन का युग्म यहाँ पर है, एक इलेक्ट्रॉन युग्म यहाँ पर है, एक इलेक्ट्रॉन युग्म यहाँ, दो इलेक्ट्रॉन युग्म आपको इसमें देखने को मिलेगा। तो इसमें क्या करा है कि यहाँ कार्बन की ओर से अभिक्रिया करके, किसकी ओर से, कार्बन की ओर से अभिक्रिया करके साइनाइड बनाता है। क्या बनाता है? साइनाइड बनाता है। तथा एन की ओर से अभिक्रिया करके कार्बिल अमीन या आइसोसाइनाइड बनाता है। क्या बनाता है? कार्बिल अमीन या आइसोसाइनाइड बनाता है, ठीक है ना। चलिए आगे आपको बताते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट ये भी है और बहुत ही महत्वपूर्ण है। फिनाल का लीबरमान अभिक्रिया द्वारा परीक्षण लिखिए। किसके द्वारा? फिनाल का लीबरमान अभिक्रिया द्वारा क्या लिखना है? परीक्षण लिखना है आपको, ठीक है ना। तो फिनाल का लीबरमान अभिक्रिया के द्वारा परीक्षण आपको लिखना है। तो जब फिनाल जो है सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल में, जो फिनाल होता है वो सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल में घुले सोडियम नाइट्राइट से, किससे? घुले सोडियम नाइट्राइट से अभिक्रिया करता है तो नीला या हरा रंग प्रकट होता है। क्या होता है उसमें? नीला या हरा रंग प्रकट होता है। क्रियाकारी मिश्रण को जल से तनु करने पर, जो क्रियाकारी मिश्रण है इसको जल से तनु करने पर रंग लाल हो जाता है तथा आधिक्य में NaOH मिलाने पर रंग पुनः नीला हो जाता है। इस अभिक्रिया को ही लीबरमान अभिक्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? लीबरमान अभिक्रिया कहते हैं। सांद्र H two S O four plus phenol जब ये क्रिया करेगा तो बनाएगा क्या? N A N O two सूक्ष्म मात्रा में जल का आधिक्य होगा, यहाँ पर लाल रंग बनाएगा, जिसमें एन ए ओ एच की आधिक्य में क्या बनाएगा? ये नीला बनाएगा। क्या बनाएगा? नीला रंग बनाएगा। तो टोटल ये मेरे प्यारे बच्चों बहुत ही important Question हैं और अगर आपको वीडियो पसंद आती है आप एक बार वीडियो को लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मेरे प्यारे बच्चों जय हिंद, जय Bharat, bye bye, take care.